दुनिया में कहीं तरह के पेड़ पोदे पाई जाते हैं जिन में से कुछ कुछ कूपसूरत होते हैं तो कुछ बहेदी वीची तरोर हेरान करने वाले होते हैं आज जम आपको कुछ ऐसे इप पेड़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में साइदी आपको पता हो विसोपरसिदी अजीबो गरीबो पेड़ अपने अंदर रैसे सुपाय होए है कि लोग इने देख कर हैरान हो जाते हैं इने देखने के लिए लोग दुनिया बर से आते हैं इसलिए बिना देर के दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं ऐसे अजीबो गरीबो पेड़ कहां पाये जाते हैं इनकी क्या खासित होती है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेर आइकन के बटन को प्रेस कर ले इससे आपको ऐसी डिलेटर वीडियो देखने को मिलती रहेगी तो अब हम बात कर लेते हैं दुनिया के अजीबो गरीबो पेड़ की अजीब से दीखने वाला ये पेड़ मेडा गासकर अप्री का उष्ठियया में पाया जाता है ये पेड़ दीखने में उल्टे पेड़ की तरह लगते हैं ये पेड़ दीखने में ऐसे लगते हैं जैसे इनकी जड़े उपर की ओरो बहुत तना नीचे की ओर है ये पेड कापी मजबूत होने की वज़े से इस पेड के लकड़ी बहुत महँगी भी होती है इनके मुझाई करीब नबर पिट के आसपास होती है इस पेड की सबसे बड़े कास्यते की ये पेड अपने तने में एक लाग लेटर पानी सोकने की समता रखते हैं इन पेड़ों कर 6 मईने हरे बड़े पते रहते हैं, बाकी 6 मईने पते जड़ने सुरू हो जाते हैं ये पेड बहुत ही अजीब लगता है, जब नदिया सूक गई हो, ये तालाफ सूक गई हो तब इन पेडों में आप पानी जमा कर सकते हैं इन पेड़ों को उप्योग रशी शाबुन बनाने और कप्ड़ा बनाने किया जाता है अब हम बात करते हैं दुनिया का ऐसा एकलगतो पेड जो बारत में है अब हम आपको ऐसे पेड से मिरवाते हैं जो हमारे देश में मुझूत है जो भी इस पेड़ की आकर्ति को देता है वहे रहां रह जाता है ये पेड़ आंदर परदेश में है इस पेड़ की सबसे अपड़ी कासियते की इस पेड़ पर साप, भिचू, बंदर, मंगरमच, अनिक जानुरों की आकर्तियां उबरी हुई है हालांकि लोगों का मानना है कि ये कोई चमतकार नहीं है बलकि किसी कलाकार ने इस कलाकर्तियों को बनाया है कुछ लोगों का मानना है कि ये तो परकति की देन है सबसे बड़ी बात तो ये है कि जैसे इस पेड़ का आकर बढ़ता है तो यह कलाकरतियों का आकार भी बढ़ता जाता है है ना दुनिया का ऐसा इकलोता पेड जो पार्ट में है शिल्ख कोटन ट्री यह पेड दुनिया का सबसे रहसे में पेड़ है यह पेड एक बगवान की देन मानते हैं जो कमबोडिया में इस्तित है जिसे मंदिरों का सेर भी करते हैं इस पेड़ ने तो पूरे मंदिर को ये रखा है ये पेड़ बढ़ता ही जा रहा है जो यहां के लोगों का एक आतर से पेड़ बन चुका है करते हैं कि ये पेड़ इस मंदिर के बनने से पहले से ही मौझूद है बलकि आज एक मंदिर खंडर बन चुका है परन्तु ये पेड़ आज भी बढ़ता ही जा रहा है इस पेड़ को देखने के लिए दुनिया बसे पूरिष्ट आते हैं जो यहां का आकरसक के अंदर है रेन्बो एकलूटिस आपने जिए उनकाल में कई पेड़ों के परजाते हैं देखी होगी परन्तु हम आज जिस पेड़ से मिलवाने जा रहे हैं वह दुनिया का आज ही पेड़ है ये पेड़ रंग बिरेंगे रंगों के रिए जाने जाते हैं इन पेड़ों के मुचाई करीब 70 पिट के आस पास होती है इन पेड़ों का उप्योग वाइट पेपर बनाने में भी किया जाता है ये पेड़ इंडोनुशा के जंगल में बहुत पाहे जाते हैं ये पेड़ बहुत कुस्पुदार होते हैं इस पेड़ों की साकाई जाहरे रंग की होती है तो इनका तना रंग बिरंगे रंगों का होता है ये पेड़े दुनिया में अपने कुछबू बिकेरने के लिए जाने भी जाते हैं इन पेड़ों की छाल भी रंग बिरंगे रंगों की होती है ड्रेगन बलट ट्री जिस तरह इंसानों के गाव होने पर खूल निकलता है वेशे इस पेड़ को काटने पर खूल निकलता है इस पेड़ को काटने पर लार रंग का एक पदार्थ निकलता है जो बिलकुल इंसानों के बलट जैसा होता है ये पेड अपनी बना उट के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है इस पेड का कार सतरी की तरह होता है ये पेड यमन की सोकोटों दीप पाई जाते हैं ये नीचे से सक्रा उपर से चोड़ा होता है इन पेड़ों को उपर से देखने पर हैसा लगता है जैसे शेक्डों पेड एक साथ बंद गए हो ये पेड करीब चस्सो साल तक जीवित रह सकते हैं विश्टेरिया ट्री इसे दुनिया का सबसे कुप सूरुत पेड माना जाता है ये पेड जापान में पाया जाता है ये पेड पूरी तरह फूलों से डखे रहते हैं किसी पेड पर गुलाबी तो किसी पेड पर निले रंग के पुष्प होते हैं इन पूलों को पूरी तरह से किल्ले में पांस से पंदरा साल का समय लग जाता है ये दुनिया का एसा रंग बिरंगा इकलोता पेड़ होता है ग्रेंट शिकवा ट्री ये दर्ती पर मोजू सबसे बड़ा पेड़ माना जाता है दीप ने में किसी दानों की तरह लगने वाला आजीब सा पेड़ अमेरिका में है इस पेड़ का अनुमानित वजन 27 लाग पाउंड के आस पास है करीब 255 पेड़ लंबे इस पेड़ के उमर 2300 से 2700 साल के आस पास बताई जाती है इसे दुनिया का सबसे बुजर पेड़ भी माना जाता है ये दुनिया का सबसे लंबा बड़ा पेड़ भी है इसे जनरल स्विटी के नाम से भी जानते हैं इसके मुचाई 300 पिट के आस पास होती है और ये दुनिया का सबसे बड़ा पेड़ भी करते हैं केविल लेंट्री इस पेड़ का नाम ये जीव सा लगता है इस पेड़ का कार बोतल की तरह होने की वज़े से इसे बोतल पेड़ भी का जाता है इनके याकार को देखकर हर कोई ये रहां रह जाता है इस पेड़ की बनावट बिल्कुल बोतल की तरह है इस पेड़ को जरी राप पेड़ भी कहते हैं इस पेड़ से एक जरी राप पदार निकलता है इसे किमिल्स लेंड के नाम से भी जाना जाता है जबू टीकाबा आपने फलों को तो पेड़ों की टेनियों पर ही लगे हुए देखा होगा अगर हम आपको यू कहें कि तनों पर लगते हैं तो इतो चोकाने वाली बात होगी दक्षन अमेरिका में एक ऐसा पेड़ है जिसके फल साकाओं पर नहीं बलकि पेड़ के तनों पर उपते हैं विजित्रो रेश्य में दिखने हुआ है इस पेड़ को जपुटी काबा के नाम से जाना जाता है यह अंगूर की ही परजाती का एक पेड़ है इस पेड़ के फल को ब्राजिल, पेरू, अर्जेंटिना के लोग बड़े चाव से काते भी है दिख कोट पॉर्स, यह पेड़ नहीं बलकि एक जंगल है, जिसे एक गाउं के लोगों ने सन 1930 में लगाया था, जो पॉलेंड में है इन पेड़ों की सबसे बड़ी कासित है कि यह पेड़ सांप की तरह बढ़ते हैं इनका गुमावदार आकार एक खुले जूलें की तरह लगता है, आज इन पेड़ों की संक्या बहुती ज़्यादा हो गई है, यह पेड़ अपने अजीब आकार के लिए दुनिया बढ़ में जाने जाते हैं ट्री ओप टुले, यह बड़े आकार का पेड टुले नाम की जिबे परिस्चित है, इनकी मुचाई करीब 170 पिट के आसपास होती है, इस पेड़ का कद बहुती मोटा एक विशुशनी पेड़ है, जब इस पेड़ के बारे में पता लगा तो विग्यानिकों ने इनकी साल बताई जाती है, यह दुनिया का ऐसा एक रोता पेड़ है, जिसकी जड़े जमीर के नीचे नहीं होकर उपर से होकर बहुत दूर तब जाती है, दुनिया में ऐसे कही सारे पेड़ आज भी मोजूद है, जिनका रहसे से पड़दा आज भी सांसिस्त नहीं उड़ा आता बहुत ही गरा होता है, दोस्तों आपको हैसी इंटर्शी वीडियो देखने के लिए आप अमारे चैनल से जुड़े रहे, आपको जैसी भी दर वीडियो देखनी हो, तो आप कमेंट कर सकते हैं